हाई गाईस आजम बात करने वाले हैं गुड एन के बारे में गुड एन क्या है जी फोर, यू फोर, डी फोर और एन फोर यहाँ पर हमने सिंपल तरीके में समझने के लिए एक की फॉर्मूला बनाया हुआ है जिसे आप गुड एन के जरिए इकोलाई को आप याद रख सके है ये यहाँ पर हमें क्या करना होगा गुड एन, जी फोर यानिकि ग्राम निगेटिब सेप्सिस ऑगर किसी को है तो वहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है या फर यह सेप्सिस कर सकता है किसी मरेज में ठीके U, U4, UTI, यानि की Urinary Tract Infection, ओके, Urinary Tract Infection, ठीके, तो यह हो गया हमारा, ओके, यह हमारा जो Kidney, यानि Urinary Tract Infection, और आगे चलते हैं, D, D4, डाइरिया, यानि की आपकी जो Intestine है, आपकी जो Intestine है, ठीके, अब D, डाइरिया, इसके बाद में N, 4, Neonatal Meningitis, ठीके, Neonatal Meningitis, यानि की जो छोटे बच्चे होते हैं, हाल के बच्चे होते हैं, 28 दिन से पहले-पहले के जो बच्चे होते हैं, या फिर इसके बाद भी ये Meningitis कर सकता है, लिकिन यहाँ पर हम Special Term Use कर रहे हैं, Neonatal, Neonatal यानि की छोटे बच्चे जो हाल के बच्चे होते हैं, 10, 15, 20 दिन के जो बच्चे होते हैं, उनको हम Neonatal, एक महिने के जो बच्चा होता है, उन्हें हम Neonatal की Categories में रखते हैं, तो Good N के फॉर्मूला से आप इन सारी चीजों को याद रख सकते हैं, याद रखने के लिए, या तो आप ये याद रखें कि Deiria में E.Colai मिल सकता है, Neonatal Meningitis किसी मरीज को है, तो E.Colai मिल सकता है, UTI किसी मरीज को है, Urinary Tract Infection अगर किसी मरीज को है, तो यहाँ पर भी आपको E.Colai मिल सकता है, Gram Negative Sepsis, अगर किसी मरीज को Sepsis है, तो वहाँ पर भी आपको E.Colai मिल सकता है, ठीके, या फिर आप ऐसे समझ लिजिए, अगर E.Colai की बज़र से होने वाले बीमारियां ये इतने तरह की होती है, So I hope यह वीडियो आपको समझने आएगा, और इस गुड़ एन को समझने के लिए यह formula मेरे साब से आपके लिए suitable होगा, मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह के किसे नए topic में तब तक के लिए बबाटिक है, Thank you for watching.